नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेबी के डिसीजन के बारे में। और जैसा कि आप लोगों को सभी को खबर मिल गई होगी कि सेबी ने जो एफएनओ को लेके बेसिकली जो सर्कुलर निकाल रही थी रेगुलर बेसिस पे, तो फाइनली उनका कंफर्मेशन आ गया है और सेबी ने अब क्लियरली बोल दिया है एक्सचेंज को कि 20 नवंबर से वीक में एक ही एक्सपायरी होगी, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है चार वीक होंगे और चार वीक में चार एक्सपायरियाँ होंगी। एनएससी के पास अगर हम करेंटली बात करें तो ऑलमोस्ट चार एक्सपायरियाँ वो ट्रेड कराता था एक वीक में, जिसमें कि Nifty, bank Nifty, mid cap और आपका फिन निफ्टी होता था। तो अब बेसिकली उन चार में से एक ही रह जाएगा और हो सकता है कि एनएससी उनमें से हो सकता है रोटेशनल वाइज काम करने की कोशिश करे, मींस एक वीक निफ्टी की, then bank Nifty, then Nifty, then bank Nifty, या फिर ये भी हो सकता है एक week Nifty, then bank Nifty, then fin Nifty, then mid cap Nifty, ऐसा भी हो सकता है। मतलब वीक में एक ही एक्सपायरी रहेगी, ऐसा क्लियरली यहाँ पे सर्कुलर आ चुका है, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है कि यहाँ पे ये तो ठीक है, चलो समझ में आ गया कि वीक में एक ही एक्सपायरी होगी, तो जाहिर सी बात है बीएसई में दो एक्सपायरियाँ थी, सेंसेक्स और बैंकेक्स, तो वो भी ऐसा ही अल्टरनेट कर सकते हैं कि एक वीक सेंसेक्स की, एक वीक बैंकेक्स की, ऐसे करके स्विच आउट कर सकते हैं। बट प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है लॉट साइज इंक्रीज। और लॉट साइज इंक्रीज जो होने वाला है, है वो बहुत बड़ा होने वाला है, ठीक है ना। जो लॉट साइज एक बार बढ़ेगा तो वो ऑलमोस्ट 20 लाख को पहुंचने वाला है। 15 से 20 लाख के लॉट साइज की बात हो रही है। तो 15 से 20 लाख के लॉट साइज पे प्रॉब्लम क्या है कि अगर आप इस रूल के बाद भी option trading करने की कोशिश करोगे ना, तो आपकी जो capital है वो और तेज़ी से ड्रॉ डाउन में जाएगी, क्योंकि जाहिर सी बात है ऑप्शंस में वॉल्यूम बहुत तेज़ी से ड्रॉप होगा तो प्रीमियम हो सकता है आपको कुछ भी प्रीमियम दिखाई दे, टाइम वैल्यू का इफेक्ट, ये सारी चीज़ें 20 तारीख से देखने को मिलेंगी, 20 नवंबर के बाद। बट जब लॉट साइज बढ़ गया तो जाहिर सी बात है कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू बढ़ गई, कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू बढ़ गई तो आपको जो लॉस ऑफ प्रॉफिट है वो आपको एक परसेंट दो परसेंट में ही बड़ा दिखने लगेगा। आपको बड़ा प्रॉफिट भी दिखेगा लेकिन बड़ा लॉस भी दिखेगा। और एफ एन ओ में आपको पता ही है कि करीब 93% वैसे भी लोग लॉस में ही हैं। तो यहाँ पर बहुत बड़ा हिट लगने वाला है कि ब्रोकर, जो ब्रोकर कमा रहे थे, जैसे कि आपको पता ही है ज़ेरोधा ने इस बार ऑलमोस्ट 4700 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था, तो ऑलमोस्ट अब ये 50% ये प्रॉफिट गायब होने वाला है, क्योंकि अल्टीमेटली जो वॉल्यूम क्रिएट करने वाले थे वो रिटेल ही थे, ठीक है ना। रिटेल की वजह से उतना वॉल्यूम क्रिएट होता था, इंस्टीट्यूशनल को बेनिफिट मिलता था, वो पैसे कमाते थे और रिटेल लूज़ करता था। तो ये जो नए रूल आए हैं, इस रूल में बहुत कह सकते हैं OPTION TRADING में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम ड्रॉप होने वाला है। जो एक्सपेक्टेशंस लगाई जा रही है थर्टी परसेंट की, बट मुझे लगता है कि ये ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट तक जाएगा, क्योंकि अभी क्या था, हर दिन एक्सपायरी थी तो जो रिटेल लॉस में था वो भी आके ज़बरदस्ती काम करने की कोशिश करता था, सोचता था आज रिकवर हो जाएगा मेरा लॉस, आज रिकवर हो जाएगा। अब क्या है, उसको वीक में एक ही दिन मिलेगा जिसमें वो एक्सपायरी प्ले करेगा, तो एक दो एक्सपायरी में उसको लॉस होगा तो वो फिर तीसरी चौथी एक्सपायरी में छोड़ ही देगा, कहेगा अब दूर ही हो जाओ, तो वो वॉल्यूम बहुत तेज़ी से ड्रॉप होगा। दूसरी चीज़ है capital का इशू आएगा, जाहिर सी बात है जब आप बीस लाख के लॉट में ट्रेड करोगे तो आपको capital कम से कम एक एक लॉट खरीदने के लिए, एक एक लॉट खरीदने के लिए बीस बीस पच्चीस हज़ार रुपये capital चाहिए होगी, चालीस हज़ार रुपये capital चाहिए होगी, उसके बेसिस पे आप काम कर पाओगे। तो वो भी एक यहाँ पे कह सकते हैं एक अमाउंट बढ़ता हुआ दिखाई देगा, जिसकी वजह से जो छोटे ऑप्शन ट्रेडर थे या रिटेल ट्रेडर थे वो मार्केट से गायब हो जाएंगे। और एक अप्रैल दो हज़ार पच्चीस से और एक फरवरी दो हज़ार पच्चीस से अपफ्रंट भी कलेक्ट करेंगे, तो अपफ्रंट कलेक्ट करेंगे तो जाहिर सी बात है फिर तो ऑप्शन बायर वैसे भी ख़त्म है, क्योंकि ऑप्शन सेलर के लिए यहाँ पे अभी जो वो ऑप्शन सेल अभी अभी ऑप्शन सेलर बेसिकली डेढ़ लाख में ऑप्शन सेल कर लेता था, तो जाहिर सी बात है जब कॉन्ट्रैक्ट साइज आपका थ्री टाइम्स हो जाएगा, फोर टाइम्स हो जाएगा, तो फिर क्या है कि ऑप्शन सेलर को भी बड़ा अमाउंट चाहिए होगा ऑप्शन सेल करने के लिए, तो वहाँ पे भी एक मेजर प्रॉब्लम आने वाली है। तो जाहिर सी बात है वहाँ पे भी क्या होगा कि ऑप्शन सेलर्स की तरफ से भी वॉल्यूम ड्रॉप होगा। अब ऑप्शन सेलर्स भी नहीं आएंगे तो ऑप्शन बायर को अपॉर्चुनिटीज़ भी नहीं मिलेंगी। तो ओवरऑल कह सकते हैं कि ये जो पूरा मूव है अल्टीमेटली वॉल्यूम ड्रॉप करने के लिए है, और इससे काफ़ी हद तक ऑप्शंस का वॉल्यूम ड्रॉप हो जाएगा, ऑप्शंस का डेरिवेटिव का पूरा वॉल्यूम ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि आप सोचो निफ्टी वर्ल्ड में ऑलमोस्ट नंबर वन आता है जिसमें हाईएस्ट लेवल की डेरिवेटिव ट्रेडिंग होती है, ठीक है ना। तो इतना बड़ा लॉट साइज होने पे वहाँ पे बड़ी तेज़ी से वॉल्यूम ड्रॉप हो गई होगा, ठीक है। एक ये मेजर रूल अप्लाई होने जा रहा है जो कि बीस नवंबर से अप्लाई हो जाएगा। मतलब अब आपको सोचना पड़ेगा कि मार्केट में आपको काम करना है या नहीं करना है। और अगर मैं बात करूं कि जो स्मार्ट ट्रेडर होगा ना, वो इस चीज़ को ऑलरेडी दो महीने तीन महीने पहले से ही कह सकते हैं उसने इम्प्लीमेंट कर लिया होगा अपने, उसको पता चल गया था कि OPTION TRADING अल्टीमेटली बंद होने वाली है, तो मैं ज़्यादा OPTION TRADING पे कह सकता हूँ निर्भर नहीं रह सकता, तो मुझे कुछ ना कुछ अल्टरनेट सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए। जैसे कि मैंने एक महीने पहले से EQUITY TRADING स्टार्ट कर दी थी, आप लोगों को पता ही है EQUITY TRADING मैंने स्टार्ट करी और उसमें ऑलमोस्ट जो ग्रोथ मिली है वो ठीक ठाक ग्रोथ मिली है। मैं उसको ये नहीं बोल सकता कि बहुत ज़्यादा मिली या बहुत बेकार मिली। अगर मैं आज भी प्रॉफिट और लॉस की बात करूँ तो यहाँ पे आप देखो कंसोल में जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे आप देखो पी एन एल, ठीक है, एक सितंबर से हमने स्टार्ट करी थी, एक सितंबर से अगर अभी भी देखोगे तो 59,000 के प्रॉफिट में, जिसमें हमें कल के ट्रेडिंग सेशन में एक लॉस हुआ था, ठीक है ना। उसके बावजूद हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात सात ट्रेडिंग सेशन में हमने लॉस किया है और बाकी सारे ट्रेडिंग सेशन में हमने प्रॉफिट किया है। जो रियलाइज प्रॉफिट है वो फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का है यहाँ पे, और जो रियलाइज जो रियलाइज था, नेट रियलाइज आपका फिफ्टी नाइन थाउजेंड का, जो रियलाइज था वो नाइन्टी फोर थाउजेंड का, चार्जेस अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड के हमने चार्जेस यहाँ पे किए हैं, ठीक है। तो EQUITY TRADING कहीं हद तक कह सकते हैं ज़्यादातर लोग जो फुल टाइम ट्रेडिंग करने की सोच रहे थे या करना चाहते हैं उनको अपने आप को EQUITY TRADING में शिफ्ट करना पड़ेगा या फिर स्विंग ट्रेडिंग में शिफ्ट करना पड़ेगा, जो भी उनको सूटेबल लगती है, क्योंकि इंट्राडे ट्रेडिंग में आपको थोड़ा सा कम पैसे में काम कर लेते हो बिकॉज मार्जिन मिल जाता है आपको, बट स्विंग ट्रेडिंग में आपको फुल कैपिटल लगनी पड़ेगी या फिर एमटीएफ में काम करना पड़ेगा, तो वो सारी चीज़ें थोड़ी कॉस्टली लेवल पे बढ़ जाती हैं, क्योंकि कॉस्ट आपकी बढ़ेगी तो प्रॉफिट थोड़ा सा मुश्किल से कमाया जाता है, ठीक है। ये चीज़ मैंने एक महीने पहले मेरे को रियलाइज़ हो गई थी कि कहीं ना कहीं ये रूल आएगा, क्योंकि बहुत तेज़ी से कह सकते हैं कि बातें हो रही थी, बार बार से भी नए नए सर्कुलर आ रही थी, तो उसकी वजह से क्या है कि ये चीज़ दिमाग में पिंच आउट हो रही थी कि कहीं ना कहीं ये रूल आएगा, और उस टाइम अपने आप को स्विच करने से अच्छा ये है कि पहले से ही उसकी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो। 2020 से पहले मैं EQUITY TRADING करता था, मैं कोई फ्यूचर नहीं करता था, कोई ऑप्शन नहीं करता था। उस टाइम जो परफॉर्मेंस थी वो बहुत अच्छी थी। फिर क्या हुआ, 2020 से 2023 के बीच में OPTION TRADING में काफ़ी अच्छा काम हुआ। तेईस सेकेंड हाफ से कह सकते हैं OPTION TRADING में बहुत ज़्यादा कह सकता हूँ कि सरदर्दी ज़्यादा हो गई थी और पैसे कमाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। मैनिपुलेशन मार्केट में बिल्कुल पीक लेवल की मैनिपुलेशन हो रही थी, आप सोच नहीं सकते थे। जहाँ पे एक्सपायरी होनी चाहिए वहाँ पे एक्सपायरी ना हो के वो ऐसे लेवल पे एक्सपायरी होती थी जहाँ पे ऑप्शन सेलर को भी लॉस होता था, ऑप्शन बायर को भी लॉस होता था। तो वो सारे मैनिपुलेशन देख के मैंने ऑलमोस्ट अपने आप को थोड़ा सा कन्विंस किया कि OPTION TRADING को बंद करते हैं, और एक महीने पहले से मैंने EQUITY TRADING स्टार्ट करी। और EQUITY TRADING में मेरे को कोई ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड रिटर्न नहीं चाहिए, क्योंकि मेरे पास ठीक ठाक कैपिटल है, मेरे को सिर्फ महीने का पाँच से सात परसेंट का चाहिए, और पाँच से सात परसेंट का काफ़ी हद तक मेरे लिए सफिशेंट है, क्योंकि साल भर में मैं फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न अगर बना लेता हूँ तो मेरी कैपिटल पे मेरे को बहुत अच्छे पैसे वो बन जाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या होती है कि OPTION TRADING में जो अकाउंट ग्रोथ होता है वो बहुत मुश्किल से होता है, वहाँ पे आप ग्रोथ बहुत ईजिली और सस्टेनेबल नहीं कर सकते। बट EQUITY TRADING में आपकी जो ग्रोथ होती है वो सस्टेनेबल बेसिस पर होती है। वो किस तरीके से होती है मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे समझाता हूँ, ठीक है। <coughs> देखो आपको दिखेगा यहाँ पे मेरे पास होल्डिंग पड़ी है, ठीक है। आप होल्डिंग है, holding around one lakh thirty two thousand की है। प्लस अगर मैं यहाँ पे पोर्टफोलियो में जाता हूँ, आपको यहाँ पे देखो पोर्टफोलियो में मैं होल्डिंग्स दिखाता हूँ, ये कुछ होल्डिंग्स हैं। अभी मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है, ये एज it is जो मेरी वाइफ की होल्डिंग थी उसी से ही ये मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूँ, ठीक है। अब देखोगे यहाँ पे देखो करीब करीब ये थोड़ी सी होल्डिंग है, ठीक है। जैसे दो म्यूचुअल फंड्स हैं, ठीक है, तीन स्टॉक्स हैं। टोटल अकाउंट वैल्यू आपको दिखेगी two lakh twenty seven thousand invested और present value two lakh sixty eight thousand की प्रेजेंट वैल्यू है, ठीक है। अब आप यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे अगर मैं फंड्स में जाता हूँ तो आपको दिखेगा available margin two lakh ninety five thousand और अवेलेबल कैश सिक्सटी सेवन थाउजेंड। मतलब टोटल मार्जिन मेरे पास इतना पड़ा हुआ है ट्रेड करने के लिए, ठीक है। इससे बेनिफिट क्या हो रहा है, देखो ये ऑलरेडी अमाउंट इन्वेस्टेड है, जाहिर सी बात है साल भर में इसमें कुछ ना कुछ तो ग्रोथ मिलेगी। मैं कहता हूँ साल भर में अगर चार पाँच परसेंट यहाँ पे ग्रोथ मिल जाती है, मैं कहता हूँ नहीं भी मिलती है, बट ये जो पूरा अमाउंट है, ये जो पूरा अमाउंट है जो मैंने प्लेज किया हुआ है, ठीक है ना, ये सारा प्लेज है, इसके अगेंस्ट मार्जिन मिला हुआ है जो कि इंट्राडे में ट्रेड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वो ये है अवेलेबल मार्जिन, ये है two lakh ninety five thousand. अब two lakh ninety five thousand को यूज़ करके साल भर में अगर यहाँ पे एक लाख रुपए का भी प्रॉफिट जनरेट हो जाता है ना, तो सबसे बेस्ट चीज़ है। और अगर आपका पोर्टफोलियो परफॉर्मेंस कर गया, मान लो आपका पोर्टफोलियो बीस परसेंट चल गया यहाँ से, तो आपके बहुत अच्छे रिटर्न बन गए। तो कैपिटल दो तीन साल में बहुत तेज़ी से बढ़ सकती है, ये चीज़ है। क्योंकि यहाँ पे क्या है कि आप EQUITY TRADING में बहुत अनएक्सपेक्टेड रिटर्न नहीं सोचते हो, आप जस्ट लाइक दो परसेंट तीन परसेंट पर डे के हिसाब से सोचते हो कि हाँ या तो दो तीन परसेंट चला जाएगा या फिर दो तीन परसेंट मिल जाएगा। उस हिसाब से आपका ओवरऑल एवरेज लेके महीने का दस बारह परसेंट आपको या तो मिल जाएगा या फिर लूज़ हो जाएगा। तो यहाँ पे अकाउंट आपका ज़ीरो नहीं हो सकता, ये एडवांटेज EQUITY TRADING में होता है। और फिर जैसे जैसे आप करते जाते हो आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है मार्केट को, जो कि काफ़ी हद तक आपको एक सस्टेनेबल बेसिस पे एक लॉन्ग टर्म होराइजन के हिसाब से एक व्यू बना के देती है। ऐसा नहीं है OPTION TRADING में आज पैसा कमा लिया, चार दिन बाद वो पैसा पूरा चला गया, फिर आपको कैपिटल अरेंज करनी पड़ रही है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, अगर आप गलत भी होगे तो बीस परसेंट तीस परसेंट से ज़्यादा का आपको लॉस नहीं होगा। इसका मतलब क्या है कि आपकी कैपिटल काफ़ी हद तक सेफ है, एक ही दिन में वो ज़ीरो नहीं हो सकती। तो ये सारे एडवांटेज होते हैं EQUITY TRADING के, जो कि काफ़ी हद तक लोगों को हेल्प करते हैं उनकी अकाउंट को ग्रो करने के लिए, उनको पोर्टफोलियो को ग्रो करने के लिए। अब EQUITY TRADING में एक ही चीज़ है कि EQUITY TRADING में अनएक्सपेक्टेड आपको रिटर्न्स नहीं मिलते। आप वही सोच के चलो दो परसेंट तीन परसेंट पर डे का According to your capital size. अगर आपकी कैपिटल बड़ी है तो आपको थोड़े से प्रॉफिट ज़्यादा मिल सकते हैं, अगर कैपिटल छोटी है तो आपको थोड़े से छोटे-छोटे मिलेंगे, बट आपको कुछ ना कुछ आपको हर दिन मिलता रहेगा या फिर कुछ ही जाएगा। ऐसा नहीं है कि एकदम से बहुत बड़ा आपको लॉस हो जाएगा। तो ये चीज़ें हैं, ठीक है ना। इसीलिए मैंने यहाँ पे EQUITY TRADING का कोर्स बनाया था। जाहिर सी बात है आप लोगों को पता ही है, क्योंकि दो दिन हो गए इस कोर्स को, काफ़ी लोगों ने ले लिया है और उन्होंने काम करना भी स्टार्ट कर दिया है। धीरे धीरे चीज़ों को समझना स्टार्ट हो गया उनकी तरफ से। तो अब क्या है, पंद्रह बीस दिन एक महीना जब वो काम करेंगे तो उनको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि इक्विटी में किस तरीके से काम किया जाता है। और इक्विटी में वॉल्यूम सफिशिएंट होता है क्योंकि यहाँ पे कोई डेरिवेटिव नहीं है, कोई टाइम वैल्यू नहीं है, कोई डेल्टा नहीं है, कोई गामा इफेक्ट नहीं है। आप एक पर्टिकुलर स्टॉक को बाय और सेल करते हो with the proper stop loss and target. अगर आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है तो आपको लॉस होता है, अगर आपका टारगेट हिट होता है तो आपको प्रॉफिट होता है। तो अगर आपने अभी तक ये कोर्स नहीं लिया है तो ले लीजिए, क्योंकि अब EQUITY TRADING ही होने वाली है, OPTION TRADING बंद हो रही है। अगर आप मार्केट में फुल टाइम काम करना चाहते हो तो ये कोर्स काफ़ी हद तक आपको मदद कर सकता है to identify the stock selection strategy क्या होती है, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। हो सकता है ये कोर्स आपके काम आ जाए, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ही आप बाय करिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, 249 डिजिटल स्टोर, ये मेरी वेबसाइट है, यहाँ से जाके आप परचेस कर सकते हो। और प्राइस जो है वो 2500 रुपीज़ है। बहुत जल्द ये प्राइस बढ़ने वाला है क्योंकि अब EQUITY TRADING के कोर्स की डिमांड बढ़ने वाली है। तो जाहिर सी बात है आप इसको जल्दी से जल्दी परचेस कर लीजिए। मोस्ट प्रॉब्ली 15 अक्टूबर या 10 अक्टूबर के बाद से मैं इसका प्राइस अराउंड पैंतीस सौ रुपये करने वाला हूँ, क्योंकि जाहिर सी बात है अब मार्केट में वही लोग रहेंगे जो सीरियस हैं और उन्हीं को ही इस चीज़ का एडवांटेज मिल सकता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे इस वीडियो में सेबी के, के न्यू रूल के बारे में पता किया है और उसको अंडरस्टैंड किया, और प्लस किस तरीके से आप EQUITY TRADING में काम कर सकते हो वो है, और प्लस अगर आप कोर्स में इंटरेस्टेड हो तो आप ये भी ले सकते हो, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।